वदाई जिते खाल्सा साजना देवस समचे गुरु खाल्सा पंथ बलों सारे विश्वद विच मनाया जाना है उते तक सिरी दमदमा साहब दलबंडी साबो दे मुकाम दे उते इपावन पर्ब बड़ी शर्दा ती उत्षा सहत मनाया जाना है एक खाल्से दा मान मता शान मता गौरों में परवाय और एस विसाखी दे परवनों मनावन दे शरुवाद गौएंदवाल साहब दी तर्थी दे उते दीन दुनिया दे वाली तंतं साहब सिरी गुरु अमर दास्थी माराज ने पररंब कीती से गुरु काल्दे विच जिते वी गुरु साहबान दा विशराम होंदा सी पड़ा होंदा सी वैसाखी आउंदी सी उत्हई एस परवनों बड़ी शर्दा ते उत्षा सहत मनाया जान्दा सी वैसाखी दा परव जेड़ा बड़ी शर्दा ते उत्षा सहत तानुगुरु गोवन सेंग पात्षाजी दी अगवाई दे विच मनाया जाना सी दो तेन मीने पहलों इसक संगता नो सदा पतर जड़िया पेश दते गए के एस वार वैसाखी दे मौके दे उते संगत दूरों दूरों चल के गुरु के पावन पवितर अस्थान स्री अनादपुर साहिब दी पावन तर्थी दे उते हाजरों वे हजारू दा एकाठ होया विसाखी वाले दन हजारां दे एकाठ दे विच तानुगरु गुबन सिंग महराज ने पाँच प्यारियाँ दी चोड़ के ती पाँच प्यारियाँ ने सी स्ष पेट कीते तानुगुरु गोविन सेंग महराज ने आज दे देन 1699 नो सिरी अनादपुर साहग दी पावन्त अर्ती दे उते खंडे बाटे दी पाहल तियार करके पहलो पांज प्यारे सहबान नो शकाई फिर पांज प्यारे सहबान दी पासो आप अमर्त दी दात प्रापत किती यो आज दे देन 1699 नो खालसे दी साजना अकाल पुर्ख वहे गुरु दी मौज दे वे चतान गुरु गोविन सेंग महराज ने किती और उदो तो असी एस वे साखी दे परवनो खालसा साजना देवस दे रूप दे वेचा मनाओं दे या 1706 दे वेचा जदो तानगुरु गोविन सेंग महराज एस अस्थान दे उते सबाइमान सन ओस वाकत वी जदो वे साखी दा पुरवाया ततक सिरी दमदमा साहब तलवन्डी साबो दे अस्थान दे उते साबो दे मकाम दे उते पहुचे और एवी इतफाक है कि ओस वकत भी एक महा मारी जड़ी है एस अलाके दे वेच फैलियो इसे ते तानगुरु गोविन सेंग पाथशा जी ने ए आदेश कीता कि जेड़ा वी तक सिरी दमदमा साहब तलवन्डी साबो दे मकाम दे उते पहुच के खंडे बाटे दी पहुल चाथके मनों तनों नाम बानी दे नल जुड़ेगा उसनु ए बमारी पो नी सकेगे ते साड़ा इतिहास दस्दै के मालवे दी तर्तितों हजारां सिखाने एस अस्थान दे उतने पहुच के आज दे देना 1706 नू तानगुरु गोविन सेंग पाथशा जी दी अगवाई दे विच तियार होए खंडे बाटे दी पहुल नू शाकेया आज दे देनी खंडे बाटे दी पहुल नू शाक के पाई डला गिडे सी सैथ परवार पाई डाल संग होए बड़ी तदाद विच एस अस्थान दे उते तानगुरु गोविन सेंग महराज ने वैसाखी दा परवजड़ा सी 1706 दे विच मनाया सी और मालवे नू गुरु का मालवा केके बक्षशा कीतिया सी सनवान देता सी और उदो तो लेके अज तक हर साली एस अस्थान दे उते खालसा साजना देवस बसाखी दा परवा बड़ी शर्दा पावना ते उत्शा दे सहत मनाया जान दा पहला मालवे दा का ठूंदा सी और दुनिया पर दे सेख तकसरी दमदमा साथ दे मुकाम दे उते आके खालसा साजना देवस दे परवना जड़ा शर्दा दे उत्शा साथ मनाया साथ संगती आब तकसरी दमदमा साथ कलवन्डी साहपो दे मुकाम दे अधर हज़र हुए यो आप जीनू जिते जी आया नू उधे बहुत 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 आप सारी संगतनो मबारका आज जिते आची kinda सा ज़ना दिवस मना रहे हैं वो थे आसी बहुत सारी चनावतियां दा भी सामना कर रहे हैं साधे सामने बहुत सारी चनावतियां जडियां ने दरपेश ने जिते महा मारी दा मुकाबला सी कर रहे हैं वो थे आसी अपनी कसानी नू बचाउन दा जतन कर रहे हैं आर्थक ताउरते अपने आपने खुशहाल रखन दा जतन कर रहे हैं, क्योंकि जड़ियां कौमा जड़े परवार आर्थक ताउरते टोठ जान दे हैं ना, ते ओ फिर आत्मक मौते भी खत्म होना शुरू हो जान दे है, जड़े परवार दे कारदे विचो खुशहाली गाय वो जान दी है, पामेओ किसान दा कारोवे, पामेओ मजदूर दा कारोवे, पामेओ बपारी दा कारोवे, पामेओ किसे नौकरी पेशा दा कारोवे, जड़ो दे तो रुजगार खिस जान दा है, आमदन दे वसीले खुश जान दे है, बपार च काटा पै जान दा है, किसान पुखे मरन तक नवबता जान दी है ते ओस वकत तो परवार जड़ा है चरमरा जान दी है अज साड़े सामने जड़ी सब तो बड़ी चनवती है ओ एह हुई है कि असी आर्चक ताउर्दे उते कमजोर हुंदे जा रहे हैं और सरकार्दिया नीतिया भी जड़ीया ओजेहिया बन रहे हैं जड़ीया सानू आर्थक ताउर्दे ते मजबूत करन दी बजाए कमजोर कर रहे हैं ने कोजक कराने नो अमीर कर रहे हैं सरकारी पॉलसिया पर बहुग इनती नो कमजोर कर रहे हैं ने यह हुई कारण है कि असी आपने आर्थक बसीलिया नो बचाउन वास्ते असी अपने करांदे वेचे खुशहाली नू बरकरार रखन वास्ते जदो जैद कर दे पहें और लडाई जड़िया हमेशा ही मनोख जड़ा है अपने आर्थक वसीलिया नू बचाउन दे लई जगां जगां तो लड़ा आया है ते जगां जगां तो ही एस मनोख ने जड़ा लड़े भी रहना है अपने परवार लई अपनी नौकरी लई अपने बपार लई अपनी जमीन लई अपने बच्यान रोटीख मौन दे लई हर प्राणी संसार्दा संगर्ष करदा है चाहे यो जानवर है चाहे यो पंच्छी ने चाहे यो कीडे मकवडे है ते असी इनसान भी संगर्ष करदे हैं और कर रहे हैं कर दे रहना है वाहिगुरुव के अरदास है कि सचे पाथशा साड़े ते मेर परिया हाथ रखे जेडिया कौमा अकाल पुर्ख परमेश्वर दे विश्वास दे नाल संगार्ष दे वेची कोददियाने उनना दे संगार्ष हमेशा काम जाब उन्दे ने साड़े सामने 18 मी सदीदा इते हास है जदो साड़े बज़र्गों को अड़िया दे, काठिया दे रेंदे हुदे से खांननों छूलर्व दे एक मौठ मेल दी हुदी सी रोज उ भी कदे मेल दी सी कदे नई मेल दी से सरकार बल्लों सेरांदे मौलब आयो ऐसी कि जिड़ावी कि ते सेख मिलदा है उदा सेरबाट के पेश करो ता नू मूं मंगी कीमत मिलोगी एहो जी पजीशन देवेच एहो जी हलातां देवेच साथे बज़रगा ने कदे हांसला नी हारी है कदे हमत नी हारी ओ दावर सी जो पता-पता सिखांदा बैरी सी ना कार सी ना कार सी ना जमीन सी ना जायदाद सी जैसी सिखांदे नाल ते केवल ते केवल गुरू सी अज भी जैसादे नाल गुरू है असी गुरू दा कदे साथ ना चड़ांगे ते साड़ा गुरू कदे साथ नी चड़ेगा ते साथे नाल गुरू रहेगा ते हर दवान हर मदान साथी फते होएगी जी असी गुरू नू छाड़ता असी कले रहेगे ते फेर जड़ा है साथी जत असंबब हो जानी है आज खालसा साजना देवस दे मौके दे होते दुनिया पर दे सिखा नो एहोई अपील कर दे हो कि गुरू दे बनके रहो तांके गुरू तो हड़ा बनके रहे गुरू जरूर सड़ा बनके रहेगा जी असी गुरू दे बनके रहेगी असी गुरु वाले बढ़िये खंडे बाटे दी पहल चेकिये तक्षिरी दंदमा साहिब दे मुकाम दे उते तान गुरु गोबिन सिंग पाथशा जी तान तन बाबा दीब सिंग जी दिया महान पावन पवितर निशानियां ने जिनन दे आप जीनु दर्शन कराए जाने ने आप त्यांदे नाल शर्दा पूरवक गुरु के पावन पवितर शास्तरां दे निशानियां दे दर्शन करके सुपागा जड़ा है समा प्रापत करके गुरु की खुशियां जड़ियां है तो प्रापत करो तंतन साहिब स्री गुरु गोबिन सिंग पाथशा जी दा एस अस्थान देोते मुकाम बड़ा अहम सी तक्षिरी दंदमा सही अस्थान जड़ा है इस करके भी एहम है क्योंकि एस अस्थान देोते तांतन साइव स्री गुरु नहीं से पाज़ नहीं संपूर नता बख्षी है पाइमनी संग जी पासो बाबादीप संघ तांतन 57 स्रीगुरु गोबिन संग महाराज ने ऐस अस्थान दे होतायां मिलेशो नहाया दर्शन कर रहे हूँ यह Тान्तन साहिफ सीगुरु गौबन संग महाराइस ने गात रे दी ए कदेवी शस्तर तो रहतो के जड़ा है ओ नहीं विचरना है इतो तक माराज ने बचन कीते सी के बिना शस्तर के सिंग दिवो ना दिदारे बिना शस्तरा तो और बिना के सा तो कोई सिख जड़ा है ओ सानू दिदार करन साड़ा जड़ा है ओ ना आवे इता अनुगुरु गोम गोबन सिंग माहराज दे गात्री दी सिरी साहब है जस्ते आप सारी संगत्रिया है वो धर्शन कर रहे हो। ए बदू कै तानुगुरु गोबन सिंग माहराज नो सिखने पेट कीती सी। क्या जी माहराज इस दा नशाना बड़ा सटीक है। उस वकक पाही डाल सिंग ने तानुगुरु गोबन सिंग माहराज नो कहा माहराज तुसी अनादपुर साहब दे वेच जुद लड़ेया तुसी चमकावर साहब दी तरती दे उते जुद लड़ेया तुसी स्री मुकसर साहब दी तरती दे जुद लड़ेया तुसी मैनो सुन पाई डल्ला जी दे अंदर थोड़ी हंकार दी पावना है ये बानी दा बचन है के हर जी ओ हंकार ना पावा ही वेद कूक सुनावा है गुरू नो नहीं पहुंदा के सिख दे मान दे वेचे कोई हंकार आवे जे हंकार दी पावना पैदा हो जावे ते फिर गुरू जड़ा उस वक्त उसनों कौत कवरता के दूर भी करदा है। वड़े पाही डाल संग कहन लगे मारास तुसी जे निशाना परखने किसी चिडी जिनावरते परखलो मनोखते के में परखोगे मनोख गड़ा है वो किस तरह सद्गुरु जी अगे आके एस चनवतीनों सबकार करेगा। मारास कहन लगे जाओ पाही डाल संग जी साठे खेमे दे विचो आवाज मार के लियाओ। कहों सिखानू के तानगुरु गोमन सिंग माराज ने बदूक दा निशाना परखने कोई सेख देड़ा सामने आके खडोगे। तानगुरु गोमन सिंग माराज ने बोल सुनके उसे वकती तानगुरु गोमन सिंग माराज सामने आके खडोगे। दोनों प्यों पुतर एक नीमा हुए दूजा उताँ हुए दूजा उताँ हुए दूजा उताँ हुए ते पहला उताँ हुए कहे माराज मेरे ते निशाना पर खो पहला मैं आवाज सुनी हैं दूजा कहे माराज मेरे ते निशाना पर खो पहला मैं आवाज सुनी हैं तानोगरू गोबीन सिंग माराज ने बदूग दा फायर उना दे सिरां तो कर दे अपाइड ाले नुके अडाल से हा जंगा जडियाने ओ के वल सरीरक बलबोते दे उते शत्रा दे नाली नी जितियां जाननी आ जंगा हौसले दे नाल जंगा हिम्मत दे नाल जंगा मौद दा मन दे विच चाह पैदा होए तां सेंकां दे अंदर फिर जंगा जडियाने ओ जितिया जान दियाने साड़े जड़े सूर बीर जो दे है पामेना कोले चंगे शास्तर रही है पर फिर भी इना दे अंदर हांसला हिम्मत दलेरी है और इना ने चमकाओर दी जंग दे विच इना ने अननदपुर सहीब दी तरती दे होते और मुकसर सहीब दी जंग दे विच इना ने अपने हांसले हिम्मत बहादरी दे बलबुते और सब तो बडिगाल के गुरू दे विश्वाश दे बालबूटे दे उते जट जड़ी है उँ ऩाहसल कीती है कली दलेरी बहादरी कामनी होंदी गुरू दा प्यार दे मौद दा जड़ा है पाहे जड़ा है मानदे पिछ ना होए धेर जड़ी जग जड़ी है ओ जत्ती जणदी है ए ओ बदू के जीदे नरतान गुरु गोमिल सिंग महाराज ने पाही बीर सिंग पाही तीर सिंग जीदे उपरों दी फैर कर दे के पाही डले दे हनकार नू तोड़े आसी और निशाने दी जड़ी है उपरक कीती से ए मोहर है सासंगत जी पांज सदकार ते अदब दे पातर साड़े तकत है स्रीयकाल तकस सहब है तकस स्री हरमंदर जी पटना सहब है तकस स्री केसकर सहब स्री अनांदपुर सहब है तकह सिरी दमदमा साहब जी तलबंडी साबो है ते पंजबा तकह सिरी हजूर साहब सचका नादेड है पर एवी तकह सिरी दमदमा साहब नो मान परापत है के मोर जड़ी है तकह दी मोहर जड़ी है तो केवल ते केवल तक शरी दमदमा सहथ जे स्थान दे उते सबाइमान है जिदे ते लिखेया अकाल सहाए जगा गुरु गोबिंग संग्जी की तक शरी दमदमा सहाए जिदो पाथशा जी ऐस अस्थान तो मकाम करदे होए सिख संगतां दे नाओं हुकम नामे जारी करेया कर दे सान ओस वकत ए मोर जड़ी है उन्हा कागजां दे उते उन्हा हुकम नामे दे उते लाही जान दी सी और आज तक्षरी दंदमा सहब दे मकाम दे उते ए चांदी दी ओ मोहर है जिसनों तामगुरू बोबन सिंग पाथशा जी होकम नामे दे लिखना वकत कागज दे उते जिड़ा है ओ इस्ते माल करेया कर दे सान वर्तेया कर दे सान ए तेगा अमर शहीद तंदन बाबा दीब सिंग जी ने गात्रेदा है एस तख़ दे उते तंदन बाबा दीब सिंग जी ने पंजास साल तो वद समा सिवा किती है पंजास साल तो वद समा एस तख़ दे उते रह के तंदन बाबा दीब सिंग जी ने ना केवल खाल से नू जंगी बिद्या दे कर्तब जड़िये सखोने पर अरंब कीते बलके सब तो एहम गल के एस अस्थान दे उते तंतन बाबा दीब सिंग जी ने शीरी गुरु गुरंट सहब जी दे चार उतारे जड़ेया ओ किते सन जिननों चार दखतां दे उते सुबाइमान कीता से तंतन बाबा दीब सिंग जी ओ महान अमर शहीर सन जदो एस अस्थान दे उते तंतन बाबा दीब सिंग जी नों पता लगया के दुरानी ने करिंदिया ने सचखन सिरी हरमंदर सहब जी बेयद भी कर देती है तो एस अस्थान तों तंतन बाबा दीब सिंग जी ने खंडे दे नल लकीर खिची और सिखानों किया कि पाई ओ साधे नाल तरन वासते त्यार होए जिनू माउत दा पहे नहीं है कोई एक सिख भी ऐसा नहीं निकलिया जिनने लकीर पार करके तंतन बाबा दीब सिंग जी दे नाल जड़ा है उ जानतों इनकार किता होए सारे दे सारे सिख सूर्बीर जो दे जड़े सन एस तकस सिरी दमदमा सहब तलबंडी साबो दी पावन तरतीतों तंतन बाबा दीब सिंग जी दे नाल सचखन सिरी हरमंदर सहब जी दी बेहरमती वी दा बदला लैन वासते तुरे एस अस्तान दो कोजिक सिख तुरे लेकन जा दिया रा दे विच बहुत सारे सिख ते काफले तंतन बाबा दीब सिंग जी दी फाज दे विच शामल हुंदे गए और सुरी अमर सहब दे मकाम दे उते पहुंच दे या पंच हजार सिख ता तंतन बाबा दीब सिंग जी दी नाल आर लैया और सचखन सिरी हरमंदर सहब ज जी दे गातरेदा ए तेगा है जस्ते आप सारी साथ संगत जी दर्शन कर रहे हो इस तो अलावा एस अस्तान दे होते एक शीशा है तांतन साहिव स्रीगुरु गोबन सिंग माराज ने एक सेखने शीशा पेट की ता क्या माराज ए बहुत खूब सूर्त शीशा है लकड़ दे फ्रेम दे विच जड़या है एदे नारत उसी दस्तार संजाओ दे वकत अपनी दस्तार दे पेच ठीक कर लिया करो तांतन साहिव स्रीगुरु गोबन सिंग माराज दे बोल जड़या है अज भी सार्थक हो रहे है अज भी सफले हो रहे है लकवा जिनना नू हो जान दे है ओ एस तक्षरी दमदमा सहिफ दे मकाम दे होते आके एस शीशे दे मूरे बैठ के वहे गुरु वहे गुरु जब दे और तैन दे जब दे बिंगे चेरे गड़ेने उसे दे हो जान데 अगरु गोबन सिंग माराज दे दिया है इस अस्तान दे उते बस्धान देEM जड़या है ये तक स्री दमदमा साहिब जीदा मकाम है जिते तंतन साहिब स्री गुरु गोविन सिंग महराई दिवान सजाया कर दे सन इस अस्थान दे उते दिली तो गुरु के मैल आके तान गुरु गोविन सिंग महराज नो मिले सी जिदो पुछया सी कि पाठशा जी साथ जादे नजर नी आउने ते इसे स्थांदे उते बैठके संगत वले हाथ कर दे हमाराज ने किया सी इन पुतरन के सीस पर वार दिये सुत चार चार मुए तो क्या हुआ जीवत कई हजार उस वकत साड़े जड़े बज़र्ग तानगुरु गोवन सिंग मा साड़े उस वकत जड़े बाबे सामने बैठे सी साड़ियां मतावा सामने बैठे सी ओगाद गाद जड़ियां होईयां उचियां उठियां के माराई तानगुरु गोवन सिंग पाठशा जी ने सानु अपने पुत्रा ने नियाई समझया है सानु अपने पुत्रा तो बद बद किसमत संसार दे कोई नी होगा. माराज ने बचियां हुनिया कलमा ते शाही जड़ी है ओ पाई सी के हासी के एस अस्तान दे उते जड़ा बिद्या प्रापत करलवास दे आएगा ओ महान बिद्वान बनके जाएगा आज तान गुरु गोविन संग माराज दे बोल सफले हो रहे ने माराज ने क्या कांशी एक ओते शिर्फ ब्रह्मन पढ़न जा सकते पर तक सरी दम्तमा साहिब एक गूरू की ऐगी। अपनी तर्टी दियोते दो जुनुवस्तियां जड़ियां है वो समोई बठा है ये तानगुरु गोबन सिंग मारा आई दे बोल जड़िने उस अफले हो रहे ने साथ संगा जी एदे नाली बाबा बीर सिंग बाबा तीर सिंग जिदी यादे विच गुर्द्वारा साहिब स पाध 우와 नवे पाध्शा तानगु टेग बहादर सहयब सक्चे पाध्शादा सिंग मारा आई बैठे सन गुर्द्वारा जान्डव ते गुर्दवारा महलसर साथ एस पावन पुवितर अस्थान तक श्री दंदमा साथ दी तरती दे उते माजूद ने एक वारी फिर मैं सारी संगता बहुत बहुत आन्वार करदा खालसा साथना देवस्दियां बहुत बहुत बदायां वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फत्र